Data structure and algorithm के इस सीरीज में सबसे पहले हम बात करेंगे डेटा की। डेटा क्या होता है? Data is a collection of raw facts. इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे अगर मान लो किसी का नेम, जैसे यहाँ पे एक नेम हम लेते हैं अंकुश। अंकुश क्या है? डेटा है। या फिर एज, किसी का एज, तो ये जो नंबर दिख रहा है 23, ये क्या है? डेटा है। तो इसी को हम कहते हैं डेटा। और data structure दो वर्ड के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, data structure. इसलिए आपको डेटा के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो आज के इस introduction to data structure के वीडियो में सबसे पहले हम आपको बताएंगे what is data structure. Data structure क्या होता है ये जानने के बाद हम आपको बताएंगे data structure का पर्पस क्या है, ठीक है, किस लिए data structure को हम यूज़ करते हैं। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ data structure हम डिस्कस करेंगे, ये क्या होता है, data structure में हम क्या क्या ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं वो देखेंगे हम। उसके बाद आपने सुना होगा data structure and algorithm, तो ये एल्गोरिदम क्या होता है हम एल्गोरिदम को भी देखेंगे और एल्गोरिदम की सारी प्रॉपर्टीज़ को हम डिस्कस करेंगे और एल्गोरिदम हम प्रैक्टिकली आपको कैसे लिखा जाता है वो शो करके दिखाएंगे और उस एल्गोरिदम को रियल में प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं हम वो भी डिस्कस करेंगे। तो ये होगा हमारा complete data structure and algorithm का सीरीज़। तो चलिए सबसे पहले हम what is data structure क्या होता है वो डिस्कस करते हैं। क्या होता है data structure? Organized collection of data in particular format called data structure. Data structure is a technique or method of study how the data are interrelated to each other logically or mathematically. ठीक है, तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ कि अगर डेटा किसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में ऑर्गेनाइज्ड है तो वही कहलाता है data structure. और data structure में हम यही देखते हैं, data structure एक ऐसा मेथड है, एक ऐसा टेक्निक है जिसमें हम यही देखते हैं कि डेटा कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है लॉजिकली और मैथमेटिकली। ठीक है, यही होता है data structure. तो यहाँ पे अगर हम आपको एग्जाम्पल शो करें समझाने के लिए, मान के चलो हम लिंक लिस्ट का ही एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये data structure का लिंक लिस्ट। ठीक है, लिंक लिस्ट में क्या होता है, दो पार्ट होता है, एक होता है डेटा। मान लो पहले हम एक डेटा ले लेते हैं, ठीक है, ये अंकित क्या है, अंकित हमारा डेटा है, ठीक है, याद रखिएगा। अब लिंक लिस्ट में दो पार्ट होता है, एक होता है डेटा पार्ट और एक होता है लिंक पार्ट। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा लिंक लिस्ट का भी यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ पे एड्रेस होगा, ये एड्रेस है। ठीक है, यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं एड्रेस। लिंक लिस्ट स्टार्टिंग होता है 1 से। ठीक है, तो यहाँ पे 1 हमें यहाँ पे लिखना चाहिए था, पर आप इग्नोर करिएगा उसको। ठीक है, अब मान लो यहाँ पे किसी भी एड्रेस में कोई भी डेटा जाके ये स्टोर हो सकता है। मान लीजिए ए यहाँ पे स्टोर हो गया, एन यहाँ पे, के, आई, उसके बाद टी यहाँ स्टोर हो गया। तो अब इसको हम फेच कैसे करेंगे, हम इस लिंक की मदद से क्या करेंगे, फेच करेंगे, डेटा को लिंक करेंगे, एक दूसरे से इंटर रिलेट करेंगे। तो अगर फेच करने का बारी आएगा तो फिर हम क्या करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे, हमारा डेटा अंकित है ना, ए से स्टार्ट हो रहा, तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, ये होगा।
ये होगा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट होगा 4 से, तो ए को हम क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे। उसके बाद हमें कहाँ जाना है, एन में जाना है। तो एन कहाँ पे है, यहाँ पे। एन का एड्रेस क्या है, 7। तो यहाँ पे हम ए में एन का एड्रेस यानी नेक्स्ट वाले नोड का एड्रेस पास करेंगे। तो ए के बाद 7 में जाएंगे हम, एन, एन मिला यहाँ पे हमें। एन के बाद हमें कहाँ जाना है, हमें जाना है के के पास। तो के यहाँ पे, के का एड्रेस क्या है, 2 है, तो यहाँ पे हम 2 लिखेंगे। तो एन में नेक्स्ट नोड का एड्रेस क्या है, 2 है, तो अभी यहाँ पे के आएगा। उसके बाद क्या होगा, के के बाद हमें आई के पास जाना, आई यहाँ पे है तो आई का एड्रेस है 3, तो यहाँ पे हम 3 पास करेंगे नेक्स्ट वाले नोड का एड्रेस, तो अभी आई आ जाएगा। उसके बाद आई के बाद हमें टी चाहिए, तो टी का एड्रेस क्या है, 6, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 6 पास करेंगे आई में, तो 6 यहाँ पे है तो टी यहाँ पे मिल जाएगा हमें, ठीक है। तो आप देखो हमारा डेटा हम फेच कर लिए। और यहाँ पे लास्ट में क्या होगा, एंडिंग में नल होगा, नल वैल्यूज, ठीक है। नल से एंड होगा, स्टार्ट होता है 1 से एड्रेस लिंक लिस्ट का, याद रखिएगा। तो ये हो गया लिंक लिस्ट के थ्रू हमने आपको बताया कि कैसे डेटा एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होता है और कैसे हम उन्हें data structure टेक्निक के थ्रू फेच कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको बेटर तरीके से ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसे हम 2 2 का अगर बना दें यहाँ पे नोड, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए अगर ए रहेगा, हम सबका एड्रेस सेट कर दे रहे हैं 1 2 3 4 5, और भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पे ए है, एन है, के, आई, टी, ये हमारा डेटा है अंकित, तो ए में है, ठीक है। उसके बाद हमें एन के पास जाना है, एन का एड्रेस क्या है, 2, यहाँ पे 2 दे दो। उसके बाद के का एड्रेस क्या है, 3, तो यहाँ पे 3 दे दो। उसके बाद नेक्स्ट वाले का 4 एड्रेस यहाँ पे दे दो। उसके बाद ये 5 एड्रेस यहाँ पे दे दो और लास्ट में इसमें नल दे दो। तो अभी इसमें भी फेच कर सकते हैं। सबसे पहले ए आएगा, उसके बाद 2 में जाएगा, 2 में क्या है, एन, फिर नेक्स्ट नोड का एड्रेस 3, 3 में क्या है, के, उसके बाद 4 में क्या है, आई, उसके बाद इसमें क्या है, टी। तो हमारा डेटा देखो हम फेच कर लिए, ठीक है। इसी तरीके से आप सॉर्टिंग सर्चिंग में भी देखेंगे, एरे में भी सेम ऐसे ही होता है। मान लीजिए कि हम एक यहाँ पे एरे बना रहे हैं, एरे में कैसे डेटा इंटर रिलेटेड रहता है, ठीक है। एरे का एड्रेस स्टार्ट होता है 0 से। तो अगर मान लो यहाँ पे हम डेटा लिख दें 10, 50, 30, 20, 40। अब किसी ने मुझे बोला कि ये तो हमारा हो गया मान लीजिए एक एरे जिसमें हम वैल्यू रखे हुए हैं, किसी ने हमें बोला कि इसको सॉर्ट करो असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हम इस एड्रेस की मदद से ही इस डेटा को, एरे के डेटा को सॉर्ट कर पाएंगे। तो जब हम इसको सॉर्ट करेंगे तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, हमारा रिजल्ट आएगा 10, 20 असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करने पे 30, 40, फिर 50। तो ये हम डेटा कैसे सॉर्ट कर पाए, एड्रेस सेम रहेगा। ये डेटा को हम कैसे सॉर्ट कर पाए, इस डेटा को हम इसलिए सॉर्ट कर पाए क्योंकि ये कंटिजियस मेमोरी लोकेशन में स्टोर्ड था और इस एड्रेस की मदद से हम क्या किए, डेटा को सॉर्ट कर पाए। और अगर कोई बोलेगा कि पर्टिकुलर एलिमेंट को सर्च करो, सर्चिंग ऑपरेशन परफॉर्म करो, 30 को हमें प्रिंट करके दिखाओ, तो हम 30 को भी एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्टली प्रिंट करके A2, ठीक है। तो ये हो गया सर्चिंग सॉर्टिंग का टेक्निक में भी हमें दिखता है कि डेटा कैसे एक दूसरे से रिलेटेड रहता है। 10 के बाद 50 है अगले वाले एड्रेस पे, अगले वाले एड्रेस पे 30 है, फिर अगले एड्रेस पे 20। तो ये जो एड्रेस है ना कंटिन्यूस मेमोरी लोकेशन, इसी एड्रेस के थ्रू हम सर्चिंग सॉर्टिंग ऑपरेशन परफॉर्म करा पाते हैं एरे में, ठीक है। तो ये भी data structure का ही पार्ट होता है कि कैसे हम data structure में ऑपरेशंस को परफॉर्म करते हैं, देखते हैं कि डेटा कैसे एक दूसरे से लॉजिकली और मैथमेटिकली कनेक्टेड रहता है, ठीक है। अब हमारा टॉपिक होगा पर्पस ऑफ data structure का पर्पस क्या है। The main aim of data structure is to increase the efficiency of program and decrease the storage requirement. Program की एफिशिएंसी को इंक्रीज करता है data structure और स्टोरेज रिक्वायरमेंट को डिक्रीज करने का काम करता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मान लीजिए हम कोई प्रोग्राम बनाए, किसी प्रोजेक्ट में काम किए, हमारा प्रोग्राम के परफॉर्मेंस को हम इंक्रीज़ कर सकते हैं data structure के थ्रू, ठीक है। और स्टोरेज रिक्वायरमेंट को हम डिक्रीज़ भी कर सकते हैं, मेमोरी को रन टाइम में मैनेज कर सकते हैं। मान लीजिए हमें कुछ पर्टिकुलर मेमोरी का ही रिक्वायरमेंट है, हमने ज़्यादा मेमोरी एलोकेट कर लिया था अपने प्रोग्राम में, तो हम उसको रन टाइम में मैनेज कर सकते हैं, मेमोरी को डिक्रीज़ कर सकते हैं, स्टोरेज रिक्वायरमेंट को अपने अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, मेमोरी डिक्रीज़ होने पर हमारे प्रोग्राम का एफिशिएंसी अपने आप इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेन एम होता है data structure का। C C++ में इसीलिए कहा जाता है dynamic memory allocation D allocation के लिए हम data structure यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ data structure का। पहला होता है लीनियर एंड नॉन लीनियर। तो लीनियर data structure क्या होता है? लीनियर data structure वो data structure होता है जिसमें सीक्वेंस के फॉर्म में मेमोरी ऑक्यूपाइड होता है डेटा के लिए, ठीक है। जैसे array, link list, stack, queue. Memory create होता है एलिमेंट्स के लिए सीक्वेंस के फॉर्म में लीनियर में। और नॉन लीनियर का अगर हम बात करें तो यहाँ पे रेंडमली कोई भी एलिमेंट कहीं पे भी स्टोर हो जाता है हमारा डेटा। ट्री और graph non linear data structure का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब हम बात करें अगर होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस, ये हमारा सेकंड क्लासिफिकेशन है data structure का। होमोजीनियस जिसमें हम सिमिलर काइंड ऑफ डेटा के साथ काम करते हैं, जैसे एरे, ठीक है। ये हो गया हमारा क्या, होमोजीनियस, इसमें सिमिलर डेटा ही हम स्टोर कर पाएंगे। और नॉन होमोजीनियस यानी इसमें हम डिफरेंट काइंड्स ऑफ डेटा को वैल्यू के साथ काम कर सकते हैं, जैसे स्ट्रक्चर और यूनियन, ओके। अगला क्लासिफिकेशन हो गया हमारा static and dynamic. Static data structure क्या हो गया कि जिसमें हम फिक्स साइज ऑफ मेमोरी के साथ काम करते हैं। अगर यहाँ पे हमने एक एरे बनाया जिसका साइज हमने 10 रख दिया, तो अब ये 10 ही रहेगा, इसको ना हम इंक्रीज़ कर सकते हैं ना डिक्रीज़ कर सकते हैं। अगर हमें कम मेमोरी का ज़रूरत है तो हमारा मेमोरी को हम डिक्रीज़ नहीं कर सकते, वो वेस्ट होगा। और अगर हमें मेमोरी को इंक्रीज़ करने का रिक्वायरमेंट आ गया तो हम इंक्रीज़ भी नहीं कर पाएंगे, ये फिक्स होता है स्टैटिक, ठीक है। डायनेमिक में क्या होता है कि हम पॉइंटर के साथ काम करते हैं, इसमें हम मेमोरी को रन टाइम में मैनेज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो ये होता है हमारा क्या, ये होता है हमारा data structure का क्लासिफिकेशन। अब हम डिस्कस करेंगे ऑपरेशंस ऑफ data structure के साथ हम क्या क्या ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहला हो गया सर्चिंग ऑपरेशंस हम परफॉर्म कर सकते हैं data structure में, जिसमें हम क्या कर सकते हैं, इंडिविजुअल एलिमेंट को फाइंड कर सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन से। उसके लोकेशन के साथ अगर हमें एलिमेंट को फाइंड करना हुआ तो हम सर्चिंग टेक्निक यूज़ करेंगे। सेकंड हो गया हमारा ट्रावर्सिंग। ट्रावर्सिंग का मतलब क्या होता है कि अगर मान लीजिए हमें किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को प्रोसेस करना हुआ, इसका रियल लाइफ एग्जांपल अगर हम बात करें, अगर मान लीजिए मैंने 10 स्टूडेंट्स को कुछ टास्क दिया और सेकेंड डे जब हम चेक करेंगे तो हर एक इंडिविजुअल स्टूडेंट को हम चेक करेंगे कि उन्होंने टास्क कंप्लीट करा कि नहीं। तो यही होता है ट्रावर्सिंग, जिसमें हम इंडिविजुअल एलिमेंट, जो data structure का इंडिविजुअल एलिमेंट होता है, सभी को प्रोसेस करके देखते हैं, ठीक है। इंसर्ट का मतलब अगर हमें न्यू रिकॉर्ड इंसर्ट करना हुआ तो हम इंसर्ट यूज़ करेंगे, इंसर्टिंग परफॉर्म करेंगे। अपडेटिंग में रिकॉर्ड को मॉडिफाई करना हुआ, डिलीटिंग मतलब रिकॉर्ड को अगर डिलीट करना हुआ तो हम डिलीटिंग यूज़ करेंगे। मर्जिंग, अगर मान लीजिए हमें दो सॉर्टेड लिस्ट को कंबाइन करना हुआ तो हम मर्जिंग टेक्निक यूज़ करेंगे एक सिंगल लिस्ट में मर्ज करने के लिए। फिर हो गया हमारा सॉर्टिंग, अगर मान लीजिए हमें एलिमेंट्स को पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज करना है तो हम सॉर्टिंग टेक्निक यूज़ करेंगे। तो ये होता है हमारा data structure का ऑपरेशंस। अब हम डिस्कस करेंगे what is algorithm, algorithm होता क्या है, ठीक है, और इसको हम कैसे लिख सकते हैं, कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, रियल में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं प्रोग्राम में, वो सब डिस्कस करेंगे। तो एल्गोरिदम क्या होता है? The step by step description of any program in general language is called algorithm. किसी भी प्रोग्राम का अगर आप स्टेप बाय स्टेप डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं अपने लैंग्वेज में, जनरल लैंग्वेज मतलब अपने लैंग्वेज में अगर आप लिख रहे हैं तो वही होता है एल्गोरिदम, ठीक है। आप इसका एक और डेफिनेशन ले सकते हैं यहाँ पे, algorithm is a sequence of an clear instructions used to solving a problem such a way that it can implemented as a program for computer, ठीक है। आप एल्गोरिदम को एक क्लियर इंस्ट्रक्शन मान सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, जिसको बाद में हम क्या कर सके, अपने सिस्टम में इम्प्लीमेंट कर सके प्रोग्राम के फॉर्म में, वही होता है एल्गोरिदम, ठीक है। और एक एल्गोरिदम में सारा चीज़ होता है किसी भी प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने के लिए। जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम एक प्रोग्राम ले लें ऐड टू नंबर का, तो ऐड टू नंबर का प्रोग्राम बनाने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए, हमें एल्गोरिदम पता होना चाहिए। लेकिन हम क्या करते हैं, हम गलती क्या करते हैं कि अगर हम आपको बोलेंगे ऐड टू नंबर का प्रोग्राम बनाओ तो आप डायरेक्ट जाएंगे सिस्टम के पास बनाने लगेंगे, और इसमें क्या होता है, प्रॉब्लम क्या होता है कि कई बार हम अटक जाते हैं। वो तो अभी हमें इसका लॉजिक पता हो गया तो हम बना लेंगे, लेकिन जब स्टार्टिंग में first time second time new student आते हैं तो उनको दिक्कत होता है, क्योंकि उन्हें नहीं पता होता है लॉजिक और ना ही सिंटैक्स पता होता है। तो कोई भी प्रोग्राम इंप्लीमेंट करने से पहले बेटर ये होता है कि उसका आप एल्गोरिदम लिख लो, अपने से ये एनालाइज करो कि इस ऐड टू नंबर के प्रोग्राम के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होगा हमें, वो रिक्वायरमेंट ही एल्गोरिदम कहलाता है। जैसे स्टेप 1 क्या होगा हमारा, बिगिन। स्टेप 2 में हम ये देखेंगे कि हमें दो नंबर को ऐड करना है, यानी हमें दो इनपुट चाहिए होगा। तो यहाँ पे ए एंड बी हम क्या ले लेंगे, दो वेरिएबल ले लेंगे इनपुट के लिए। ये हम अपने एल्गोरिदम में लिख रहे हैं।
ए एंड बी में इनपुट होने के बाद हमारा अगला रिक्वायरमेंट क्या होगा कि हमें इनको क्या करना होगा, ऐड करना होगा। तो हम लिखेंगे sum of A and B, ठीक है। स्टेप 4 में डिस्प्ले कर देंगे हम अपने आउटपुट ऑफ एडिशन को, यानी सम को। स्टेप 5 एग्जिट। तो अगर आप ये एल्गोरिदम लिख लोगे, अपने से रिक्वायरमेंट समझ के एल्गोरिदम बना लोगे, तो अब आपको प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि आपको सारा स्टेप पता है, ठीक है। और step by step description of any program is called algorithm, देखो स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको अगर हम बोले कि सी लैंग्वेज या फिर जावा में आप इसको इंप्लीमेंट करो ऐड टू नंबर को, तो आपको क्या पता होना चाहिए, आपको बस उस लैंग्वेज का सिंटैक्स पता होना चाहिए। अगर आपको सिंटैक्स पता होगा लैंग्वेज का तो आप क्या करेंगे, इस रिक्वायरमेंट को इंप्लीमेंट कर सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में, ठीक है। अब हम आपको ऐड टू नंबर का प्रोग्राम बना के दिखाएंगे, सेम उसी एल्गोरिदम को फॉलो करके जो हमने आपको स्टेप बाय स्टेप लिख के दिखाया। तो स्टेप नंबर 1 क्या था, बिगिन, तो ये हो गया हमारा बिगिन। स्टेप नंबर 2 क्या था हमारा, input two numbers A and B। तो हम क्या करेंगे, इंटीजर टाइप का दो नंबर इनपुट लेंगे। तो पहला नंबर हम ए में इनपुट ले लेते हैं 10, सेकंड नंबर हम बी में इनपुट ले लेते हैं 20, ठीक है। स्टेप नंबर 3 क्या था, sum of A and B, A और बी का सम, तो ए प्लस बी हम करेंगे यहाँ पे, और उसको हम क्या करेंगे, स्टोर कर लेंगे एक थर्ड वेरिएबल सी में, ठीक है। स्टेप नंबर 4 क्या था, print sum of A and B, यानी एडिशन का रिजल्ट प्रिंट करो। तो यहाँ पे हम प्रिंटफ फंक्शन यूज़ करेंगे प्रिंट करने के लिए, %d format string हम यूज़ करेंगे इंटीजर वैल्यू के लिए, ठीक है। और यहाँ पे हम सी को प्रिंट कर देंगे। स्टेप नंबर 5 क्या था, एग्जिट। तो यहाँ पे देखो हमारा कार्ली ब्रेसेस हम क्लोज कर दिए हैं, एग्जिट हो गया है, ठीक है। प्रोग्राम हमारा बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको रन करेंगे। तो रन कोड पे हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखिएगा रिजल्ट हमारा प्रिंट होगा 30। ये देखो रिजल्ट आ चुका है। तो आप इस तरीके से कोई भी प्रोग्राम बना सकते हैं अगर आपके पास उस प्रोग्राम का एल्गोरिदम होगा तो। यही रिकमेंडेशन होता है कि आप कोई भी प्रोग्राम बनाने से पहले, प्रोग्रामिंग करने से पहले एक बार उसका एल्गोरिदम जरूर स्टेप बाय स्टेप लिख ले कि उस प्रोग्राम को बनाने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट आपको लगेगा। अब हम डिस्कस करेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ एल्गोरिदम। तो पहला प्रॉपर्टी होता है इनपुट, हर एक एल्गोरिदम में इनपुट होना चाहिए। सेकंड आउटपुट, एल्गोरिदम में इनपुट आउटपुट होना ही चाहिए, ठीक है। अगर आप किसी भी प्रोग्राम का एल्गोरिदम लिखेंगे तो ये कॉमन रहेगा। थर्ड होता है डिफाइनाइटनेस, ये क्या होता है, every instructions of an algorithm must be clear, clear होना चाहिए समझने के लिए। फिर हो गया अफेक्टनेस, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, the instructions of algorithm must be basic enough to carried out और it must be feasible. फिर हो गया फाइनाइटनेस, इसका मतलब क्या हुआ, for different cases algorithm must produce result after finite set of instructions, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, प्रॉपर्टीज ऑफ एल्गोरिदम। अब एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे हम एक और प्रोग्राम ले रहे हैं नेचुरल नंबर का, ठीक है, कि नेचुरल नंबर का प्रोग्राम बनाने के लिए अगर हमें कोई बोल दे कि उसका एल्गोरिदम लिखो तो कैसे लिखेंगे। Step 1 begin, step 2 एक वेरिएबल हम डिफाइन करेंगे, तो वेरिएबल डिफाइन करने के लिए एल्गोरिदम में हम यूज़ करते हैं सेट, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो हम एक वेरिएबल इनिशियलाइज कर लिया, I equal 1 value डाल दिया उसमें, ठीक है। स्टेप 3 रिपीट करेंगे हम स्टेप 4 और 5 को। लूप का कंडीशन क्या होगा, लेस देन इक्वल 10 तक, क्योंकि हमें 1 से 10 तक प्रिंट चाहिए नंबर, ठीक है। तो 4 5 स्टेप रिपीट होगा, यानी 2 स्टेप ये रिपीट होगा। पहला 1 प्रिंट होगा, ये वाला वैल्यू 1 प्रिंट होगा, उसके बाद आई का वैल्यू बढ़ के 2 होगा, फिर वापस से स्टेप 4 में 2 प्रिंट होगा। तो ये दोनों स्टेप रिपीट करता रहेगा कितने टाइम्स तक, 10 टाइम्स तक। तो हमारा नेचुरल नंबर प्रिंट हो जाएगा जहाँ तक हम चाहते हैं। उसके बाद एग्जिट, जब रिजल्ट आ गया एग्जिट। तो ये हो गया नेचुरल नंबर प्रिंट करने का, नेचुरल नंबर के प्रोग्राम का एल्गोरिदम। तो अगर आपको ये एल्गोरिदम पता चल गया तो अभी आप इसको इम्प्लीमेंट कर पाएंगे प्रोग्राम के फॉर्म में रियल में, ठीक है। अब हम आपको नेचुरल नंबर का प्रोग्राम बना के दिखाते हैं, सेम वही एल्गोरिदम फॉलो करके जो हमने आपको दिखाया, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा स्टेप नंबर 1 बिगिन था। स्टेप नंबर 2 में क्या था, आई में हमने एक वैल्यू इनिशियलाइज किया था, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, एक वैल्यू इनिशियलाइज कर देते हैं एक वेरिएबल आई में 1, ठीक है, स्टार्टिंग वैल्यू हो गया। स्टेप नंबर 3 क्या था हमारा, हम लूप यूज़ किए थे, एक कंडीशन लगाए थे। तो यहाँ पे हम वाइल लूप यूज़ करेंगे। कंडीशन क्या होगा कि आई का वैल्यू लेस देन इक्वल 10, हमें 10 तक चाहिए तो 10 तक जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा कोड होगा इस बॉडी के अंदर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली प्रिंट करेंगे, तो प्रिंटफ फंक्शन यूज़ करेंगे, ठीक है। अपनी वैल्यू को प्रिंट करने के लिए %d, i print कर दिया हमने। प्रिंट करने के बाद इसको हम रिमूव कर देते हैं, ठीक है। प्रिंट करने के बाद आई की वैल्यू हमें इंक्रीज़ करनी है, तो यहाँ पे हम आई की वैल्यू इंक्रीज़ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा एग्जिट था और कोई भी स्टेप्स नहीं था। तो जो स्टेप्स हमने एल्गोरिदम में आपको दिखाया उतना ही स्टेप्स को यूज़ करके हम ये प्रोग्राम बना दिए हैं, ठीक है। अब चलो हम इसको रन करते देखते आउटपुट आता है कि नहीं। तो यहाँ पे ये रन हो गया, देखो ये आउटपुट प्रिंट हो गया। तो अगर आप चाहते वैल्यू स्पेस में प्रिंट हो तो यहाँ पे एक स्पेस आप मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। ये देखो, तो इस तरीके से आप कोई भी प्रोग्राम का एल्गोरिदम अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से स्टेप बाय स्टेप लिख सकते हैं। और एक बार अगर आप समझ गए, एल्गोरिदम लिख लिया, रिक्वायरमेंट को जान लिया, तो उसके बाद प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करना कितना इजी होता है आपने देख भी लिया। अगर आपको ये प्रोग्राम समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। सबसे पहले हमने डिस्कस करा what is data structure. तो आपको भी पता है, organised collection of data in a particular format is called data structure, ठीक है। डेटा को एक स्ट्रक्चर के फॉर्म में रखना ही data structure कहलाता है।
फिर हम देखे थे पर्पस ऑफ data structure की पर्पस क्या होता है, increase the efficiency of program and decrease the storage requirement, ये पर्पस होता है data structure का। फिर क्लासिफिकेशन में हम देखे थे पहला था हमारा लीनियर एंड नॉन लीनियर। तो लीनियर data structure में क्या होता है कि हमारा जो डेटा होता है वो सीक्वेंस के फॉर्म में स्टोर होता है कंप्यूटर मेमोरी में, और हमारा नॉन लीनियर में क्या होता है कि वो रैंडम फॉर्म में कहीं भी स्टोर हो जाता है। सेकंड क्लासिफिकेशन था data structure का homogeneous and non homogeneous. Homogeneous में क्या था कि हम सिमिलर काइंड ऑफ डेटा के साथ काम करते हैं, ठीक है, जैसे एरे, और नॉन होमोजीनियस में डिफरेंट काइंड्स ऑफ डेटा के साथ हम काम करते हैं, जैसे स्ट्रक्चर यूनियन। फिर हमारा था अगला static and dynamic data structure. Static में क्या होता है कि हम फिक्स साइज ऑफ मेमोरी के साथ काम करते हैं, डायनामिक में हम मेमोरी को अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। तो ये था हमारा 3 types of classification of data structure. उसके बाद हम data structure का ऑपरेशंस डिस्कस किए थे, ठीक है। फिर आ गया था हमारा एल्गोरिदम। एल्गोरिदम क्या होता है, step by step detail description of any program is called algorithm, ठीक है। फिर प्रॉपर्टी ऑफ एल्गोरिदम हम आपको बताए थे, इनपुट आउटपुट अफेक्टनेस, ठीक है, फाइनाइटनेस, ये था हमारा क्या प्रॉपर्टी। फिर हम एग्जाम्पल भी डिस्कस किए थे। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो तो एक लाइक करिएगा।